अम्रित सर्में सुक्रवार को देर साम जोरा फाटक के पास दथारा के उससब के दवरान हुए रेला हाथसे में पुलीस ने गैर इरादन हत्या लाप केस दर्ज किया है इस हाथसे में 70 से जाएदा लोगों की मौत हो गई और 1500 से जाएदा लोग घायल हो गए है DMEU चालक को हिरास ले लिया गया है और मेला आयजुको के खिलाब भी मुकादमा दर्ज किया गया है अमोमन आप सोचते होंगे कि यस ट्रेन हाथसे में ड्राइवर ने ट्रेन क्यों नहीं रोगी थी तो इसके 5-6 वज़ा हैं जो हम आपको बता रहे हैं अंधेरे होने कारण ड्राइबर को काफी नजदीक आतकर भीर के बारे में पता चला ट्रेन को इमर्जेंसी ब्रेक लगाते लगाते भी वह एक किलो मीटर तक रन कर जाती है इसलिए वह इमर्जेंसी ब्रेक लगाया था लेकिन इसका फायदा नहीं हो पाया दुसरी और रेलबे परसासन को इस बारे में कोई नहीं तोचना दी गई थी मेला आयोजको की द्वारा रेलबे परसासन को कुछ नहीं बताया गया था भीर बर सकती है और ट्रेक पे भी आ सकती है अस्थानी अजको ने की थी बरी चूक कोई भी लाइटिंग वाइटिंग की विवस्था नहीं की थी जब भीर जैदा होने लगा था तो कोई भी विवस्था नहीं था कि भीर को वहां से हटाया जाए और दुसरी और ग्राउंड वहुत ही छोटा था तो अगर ऐसा अगर भीर जैदा होने वाला था और वहाँ पे एक celebrity भी आने वाली थी जो नब जोत की पत्नी थी जो की एक मंत्री रहा चुकी है उसके ब्रेक मारी भी थी लेकिन उसके emergency ब्रेक लगते लगते भी train एक किलो मीटर तक जा चुका था उसके बाद लोगों ने पत्थरबाजी शुरू कर दी इसलिए उसको train लेके आगे बढ़ना परा उसने भीर को करीब आते देख पूरी होर्न बाया था train का लेकिन लोगों को उस समय मोका ही नहीं बिल पाया जब तक लोग समलते train जा चुकी थी और train रुकते रुकते हुए भी वो एक किलो मीटर तक जा चुकी थी और लोगों ने पत्थरबाजी वहाँ पे जो अस्थाने लोगों थे पत्थरबाजी train पे शुरू कर दी क्योंकि उस समय लोगों को पता नहीं था कि कितनी मोत हुई बस उन वो यह देख रहे थे कि driver ने train चला दी इसके कारण पत्थरबाजी train पे शुरू हो गए इसलिए train driver को train से वहाँ पे लेके वहाँ से लेके निकनना परा थैंक्स फुर वाचिं इस वीडियो